हलो एवरिवान मैं हूँ विकास और आप सभी का स्वागत है आपके इस चानल में जिसका नाम स्टॉक सपोर्ट शेर मार्केट में अलग-अलग टाइप्स के लोग होते हैं किसी को कैश मार्केट में इन्वेस्मेंट करना अच्छा लगते हैं तो किसी को डिर्यूटिब में या फिर कोई प्रोड़े में हम देखेंगे उसकी पूरी डिटेल्स ताकि आप यह डिसाइड कर सको कि आपको इस इन्वेस्मेंट करना है या नहीं है तो चलिए देखते हैं आपको की पूरी डिटेल्स लेकिन डिटेल्स देखने के पहले मैं आपको यह बता दो जब तक आप यह वीडिय और राइस परल्स शुगर जैसे प्रोड़क्ट कंपनी बनाती है उसके बाद कंपनी जो आइप ला रही है उसके पीछे का ऑब्जेक्ट क्या है वह हम ऑब्जेक्ट इस वीडियो में देखेंगे कंपनी के प्लांट से उनकी मैंनफेक्टरी नियंग करने किलिए कंपनी आइप ला रही है री डुसरे कोई जनरल क्वर्परेट परपरज है उसके लिए कंपनी आइप ला रही है उसके बाद हम देखेंगे अधानी विल मार लिमेटेड आइप यहां पर कंपनी के आइप यह देखने वाले जैसे सब्सक्रिप्शन डेट डेट कुन से डेट पर आइप ओपन होने वाला है कुन से आइप ओपन रहने वाला है 27 से लेकि 31 तक आपको 27-28 के बीच में आपको आपको अप्लाइ करना है उसके बाद प्राइस बैंड आपको यहां पर दिख रहा होगा दो सो अटरा दो सो तीस यानि कि लोवर प्राइस है दो सो अटरा और अपर प्राइस है दो सो तीस तो नहीं कर रही कंपणी पूरा का फ्रेश इसू ला रही है कंपणी आपे 3600 करोड का IPO कंपणी ला रही है उसके बाद लॉट साइज अगर हम देखेंगे तो लॉट साइड है यह आपे 65 शेर का एक लॉट कंपणी बना रही है फेस वैल्यू वन रूपीज पर शेर और रिट लिस्टिंग होनी वाली है एंप्लोई के लिए डिसकाउंट जो एंप्लोई है उनके लिए डिसकाउंट दिया है कंपणी ट्वेंटी रूपीज पर शेर का डिसकाउंट कंपणी दिया है और एक लॉट के पीछे हमको मिनिमम इंवेस्टमेंट रहेगा 14950 रुपे का यहाँ पर आप मैक्जीमम इंवेस्टमेंट कर सकते हो उसके बाद यहाँ पर आईप्यो की टाइम लाइन देखेंगे हम कौन से डेट पर क्या होने वाला है तो आईप्यो ओपन होगा 27 जनवरी को क्लोज होगा 31 जनवरी को उसका अलॉट्मेंट हो जाएगा 3 फरवरी को औ सब्सक्राइब करिद हो जाएगे साथ फरवरी को और आईप्यो कर लिस्टिंग हो जाएगी 8 फरवरी को यानि कि कंपनी ट्रेड होने लगेगी 8 फरवरी से ट्रेड होने लगे तो उसके बाद यहाँ पर हम फाइनश्यर ढीटेज्स देखेंगे कंपनी क्या-क्या-क्या financial तीन यह का डेटा निकाला है 1921 का डेटा निकाल इस डेटा पर हम डिसाइड करेंगे कंपनी प्रॉफिट में या लॉस में टोटल एसेट्स 2019 उसके बाद 2021 हम स्टेप बाइस्टेप देखेंगे तो टोटल एसेट है 11602 रुपीज का टोटल एसेट 2019 में 11785 यह 2020 में और 2021 में 13,326 यानि की हर साल टोटल एसेट कंपनी का बढ़ रहा है तो यह पॉजिटिव बात है उसके बाद टोटल इंकम देखेंगे हम 28,919.7 यह 2019 के लिए और 29,767 यह 20 के लिए और 37,195 यह 2020 के लिए यानि की अगर हम टोटल इंकम भी देखेंगे तो यह बाई यह यह आपे कंपनी का टोटल इंकम भी बढ़ रहा है तो यह भी एक पॉजिटिव थींग है प्रॉफिट आप्टर टैक्स यह कंपनी का पीटी देखेंगे 375.5 उसके बाद 460 और उसके बाद 2021 में 727.6 यानि की प्रॉफिट आप्टर टैक्स पी कंपनी का कंटिन्यूसली बढ़ रहा है तो यह भी पॉजिटिव वाली बात है नेट मार्जिन 1.3 1.5 और 2.0 तो इस बेसिस बे अगर अंव्फानेंशायर रिवीव करेंगे कंपनी का तो टॉटल एसेट सेट कॉंस्टेंटली इंक्रीजिन येर तो यार फानेशायर 19 तुट फानेशायर 2021 कंटिन्यूसली टॉटल एसेट कंपनी का बढ़ रहा है तो प्रॉफिट आप्तर टैक्स इंकिस यानि कि दोजार बीस के कंपरीज में दोजार इकीस में कंपनी का प्रोफित अप्टर टैक्स बढ़ा है फिप्टी सेवन पॉइट परसेंट से टोटल इंकम एंड मार्जिन अल्सु इंक्रिजेश कंटिनुसली फ्रॉम नैंटीन टू ट्वेटीवन कंटिनुसली मार्जिन भी बढ़ रहा है तो ओर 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 फाइनेंशियल अदानी विल्मार आईप्यों इस वेरी वेरी अट्रेक्टिव यानि कि फाइनेंशेड टाके बेसिस पे यह डिसाइड कर सकते हो कि कंपणी में आप इन्वेस्मेंट कर सकते हो लेकिन थोड़ा साथ डिटेल में जाने के कोशिश करेंगे फेस वैल्यू वन रूपीज पर शेयर इपीएस जो कंपणी का है 6.37 पी रेशियो है 3400222,36.11 डेटन और नेट वर्थ है रिवीव करेंगे तो पी इस 35 अपर प्राइज तो बुक वैल्यू इस अराउंड एट डेट इक्विटी रेशियो इस ज़स्ट 0.39 इस वेरी इंप्रेसिव वेरी इंप्रेसिव इंप्रेसिव ईपीएस रिटन ओन नेट्वर्थ इस आल्सो गूड और इस फेर वैल्यू आ आपको लिस्टींग गेंग बहुत मिलने वाला हैं उसके बाद है कि आ हम यहाँ पर मार्केट मार्केट प्राइम है निस 2050 किजिश तरीक है तो स्च बास्टेप हम deutsार बासमें यानिकी मैने के उननीस तारी को यहाँ पर 110 रुपे का एक सो दस रुपीज पर शेर का ग्रे मार्केट प्रीमियम आपको यहाँ पर देख रहा हूंगा उसके बाद 20 तारी को 100 रुपय मार्केट प्रीमिएम भी बहुत अच्छा होने वाला है तो यह तो यह पर प्लस आपको लिस्टिंग पर हमने देखिए कि फाइनेशेल डेटा भी स्ट्रॉंग है रेशो भी स्ट्रॉंग है और ग्रे मार्केट प्रीमें भी बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग है तो इस बेसिस पर आप इस आई पियो में जरूर इन्वेस्मेंट कर सकते हो जो लिस्टिंग गेन है वो उडा सकते हो तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और चैनल भी कोई नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बाजो में बेल आइकन दिया उसको प्रेस कर दीजिए तो ऐसी वीडियो दे लाओ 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 भाओ